जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel study strike पर। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग ऐसा क्वेश्चन करने वाले हैं, जैसे कि क्वेश्चन में क्या दिया है, चार अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या क्या होगी। हमको नहीं पता कि चार अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या क्या होगी। अच्छा एक चीज़ समझो, पूर्ण वर्ग संख्या यानी कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर ये होता क्या है। तो देखो, ऐसा कोई नंबर, ऐसा कोई नंबर जो किसी ना किसी नंबर का स्क्वायर हो। अब हमने कहा ऐसा है, ये जो सोलह है, सोलह काहे का स्क्वायर है? आपने कहा चार का स्क्वायर है। अगर सोलह का अंडर रूट निकालते हैं क्या है, चार का, यानी कि चार का वर्ग सोलह होता है। तो ये जो सोलह है ना, ये एक पूर्ण वर्ग संख्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। इतना समझ में आ गया। अब हमने कहा ये जो पंद्रह है, पंद्रह का रूट क्या होता है, यानी कि पंद्रह काहे का वर्ग होता है। कभी सुने हैं किसी का वर्ग पंद्रह होता है? नहीं होता है। यानी कि जो पंद्रह है ये एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। तो पूर्ण वर्ग संख्या समझ में आ गया क्या होता है, ऐसी संख्या जो किसी न किसी संख्या का वर्ग हो, तो वो जो संख्या है वो क्या होती है, पूर्ण वर्ग। अब जैसे कि सोलह एक पूर्ण वर्ग है, क्यों? क्योंकि ये किसी ना किसी का वर्ग, किसी ना किसी का वर्ग है, और किसका वर्ग है, तो चार का वर्ग है। चलिए इतना समझ में आ गया। अब देखिए कैसे निकालेंगे। कहा गया है चार अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या क्या होगी, तो हमें नहीं पता क्या होगी, तो लेकिन ये तो आप लोगों को पता है कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। बताइए, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे ही तो होगी। एक दो तीन चार, चार अंक हैं इसमें, और अगर आपने नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे की जगह दस हज़ार कर दिया, कितना भैया, देखिए दस हज़ार, तो कितने अंक हो गए, एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंक हो गए। इसलिए इससे एक कम ही रखेंगे तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, यानी कि आप चार बार नौ लिख दो, आपकी चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या हो गई। तो इतना क्लियर है। तो एक जवाब हमको मिल गया कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, लेकिन क्या ये एक पूर्ण वर्ग संख्या है? तो ये एक पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। लेकिन क्वेश्चन में क्या कहा गया है, सबसे बड़ी हो चार अंकों की, लेकिन पूर्ण वर्ग भी हो, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कि ये पूर्ण वर्ग संख्या कैसे नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करें, इसका वर्गमूल निकालना भैया। तो जब इसका हम वर्गमूल निकालेंगे, देखिए भाग विधि से निकालते हैं इसका वर्गमूल, ठीक है। तो भाग विधि से निकालने के लिए यहाँ मतलब कि ये इकाई अंक से क्या होता है, इसमें दो दो का पेयर बनाया जाता है, दो दो का जोड़ा बनाया जाता है। तो ये देखो इस नौ और इस नौ का एक जोड़ा बन गया, ठीक है। आगे ये जो संख्या है इन दोनों का एक जोड़ा बन गया। इतनी बात सही। चलिए अब हमने क्या किया, आपको ये भाग विधि से वर्गमूल निकालना हम सिखा चुके हैं। अगर आपने नहीं सीखा है तो कोई बात नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। अब इसके बाद हमने आपको क्या बताया कि यहाँ पर ऐसी संख्या से इसमें भाग देना है, मतलब कि यहाँ आपको एक संख्या लिखनी होती है, यानी कि अगर आप x यहाँ लिखेंगे तो x आपको यहाँ भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। और इस इसका और इसका जब आप गुणा करें तो या तो ये निन्यानवे आए, मतलब जो पहले पेयर की संख्या है, या तो वो आए या इससे कम आए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। समझ में आ गया। अब देखिए अब हम यहाँ पर क्या क्या रख दें, ठीक है।
तो देखिए अगर छः रखेंगे तो छः और छः, छः छक्का छत्तीस, बहुत कम है। अगर आठ रखेंगे तो कितना आएगा, देखिए तो आठ आठ चौंसठ, अब देखिए नौ रख सकते हैं तो नौ नम इक्यासी, यानी नौ और नौ यहाँ रखेंगे, गुणा करेंगे तो इक्यासी आएगा। लेकिन अगर दस रखेंगे सौ आ जाएगा, निन्यानवे से ज़्यादा हो गया। तो भैया हमें ज़्यादा नहीं करना है, कम में ही चलना है, ठीक है। तो दस नहीं रखेंगे, हमने क्या नौ रख दिया, नौ यहाँ रखा तो नौ यहाँ भी रखना पड़ेगा। चलिए नौ नम इक्यासी, इक्यासी रख दिया। अब घटा लो भैया, घटाना तो आता होगा, ठीक है। नौ में से एक जाएगा क्या है, आठ आएगा, नौ में से आठ जाएगा एक आएगा, अठारह आ गया। अब जैसे कि भाग में एक संख्या उतरती है ना नीचे, यहाँ से कूद के नीचे आती है, तो इसमें पूरा का पूरा जोड़ा कूद के नीचे आता है, इसीलिए तो जोड़ा बनवाया है कि सारा जोड़ा जो है वो नीचे आए। तो ये देखिए ये निन्यानवे का जोड़ा नीचे आ गया। चलिए ठीक है, जो भी करना है काम सब जोड़े में ही करना है, ठीक। अब इसके बाद हमने क्या किया, जो यहाँ पर आपके जो संख्या होगी यानी कि जो इकाई की संख्या होगी, अब यहाँ पर एक ही नौ है तो ये तो इकाई की संख्या है ना, तो इस नौ को इसमें जोड़ देना है, तो नौ नौ क्या हो जाएगा, अठारह हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद अब हमें क्या करना होता है, ध्यान से समझिए। अब इस जगह आपको एक ऐसी संख्या लिखनी है, मान लीजिए अब आपको हम समझाते हैं, यहाँ आपने y रखा, ठीक है, तो यहाँ भी आपको y रखना होगा, और इस वाले y का इस पूरे में यानी कि 18y में गुणा करें तो क्या हो, ये आए अठारह सौ निन्यानवे या इससे कम आए, ज़्यादा किसी भी हालत में नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो भैया y की जगह हम ऐसा क्या रख दें, सोचो। अब देखो क्या करते हैं, सबसे पहले एक आठ पाँच रख लो तो कितना आएगा, पाँच पंचे पच्चीस, दो पाँच अट्ठे पाँच अट्ठे चालीस, बयालीस, पाँच नौ, नौ सौ पच्चीस, बहुत ज़्यादा ही कम है, ठीक है। और देखते हैं और हम क्या रख सकते हैं, थोड़ा बड़ा रख लो, वन एट एट ये रख लो, गुणा आठ, आठ आठ चौंसठ की चार हासिल छः, आठ आठ चौंसठ, छः कितना हो जाएगा, सत्तर की जीरो हासिल सात, आठ एक आठ सात पंद्रह, पंद्रह सौ चार, ये भी कम है। अब क्या बचा, नौ रख के देखते हैं, एक आठ नौ गुणे नौ, तो नौ नम इक्यासी की एक हासिल आठ, नौ अट्ठे बहत्तर, बहत्तर आठ अस्सी की जीरो हासिल आठ, नौ एक नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह सौ एक। अब देखो सत्रह सौ एक इससे कम है, लेकिन अगर आप इसमें दस रख दें यानी कि वन एट वन जीरो और गुणा जब दस का करेंगे तो क्या आएगा, इसी में एक जीरो और बढ़ जाएगा, अठारह हज़ार सौ आ गया। यहाँ तो अठारह सौ में चल रहा है, अठारह हज़ार आ जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा ना। तो दस नहीं रखेंगे, तो दस नहीं रखेंगे तो क्या रखेंगे, एक ही तो बचा है, नौ रखेंगे ना, जो उससे कम है। और नौ जब रखते हैं हम यहाँ पर नौ रखें और यहाँ पर भी क्या करेंगे, नौ रखेंगे। चलिए ठीक है, अब हमने क्या बताया, जो यहाँ पर नौ रखा है ना, तो इसका इस पूरे में गुणा करेंगे तो देखिए इससे कम ही आएगा, ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो नौ नम इक्यासी, नौ नम इक्यासी की एक हासिल आठ, नौ अट्ठे बहत्तर और बहत्तर आठ कितना हो जाएगा, अस्सी की जीरो हासिल आठ, नौ एक नौ आठ सत्रह, सत्रह सौ एक आ गया, ठीक है।
अब इसके बाद क्या है, सत्रह सौ एक आ गया, तो अब आपको क्या करना है, इसमें से ये घटा लेना है। नौ में से एक जाएगा कितना आएगा, आठ आ जाएगा, नौ का नौ यहाँ पर उतर जाएगा, आठ में से सात जाएगा एक आ जाएगा, एक सौ अट्ठानवे आ गया। अब जरा एक बात बताओ, उतारने के लिए आगे कुछ है तो काहे को उतारेंगे, एक भी जोड़ा नहीं है आगे उतारने के लिए। तो अब हम क्या करें कि भैया कोई भी संख्या मतलब जब उसका वर्गमूल निकल जाता है, यहाँ पर जब जीरो आता है तो वो क्या होती है, एक पूर्ण वर्ग संख्या होती है, ठीक है। जैसे कि आप दो से चार में भाग लगाएंगे, कितने बार में जाएगा, दो दूनी चार, तो चार से चार मतलब यहाँ क्या आता है, यहाँ जीरो ही तो आता है, तभी ना बोलते हैं कि ये पूरा कट गया। तो जब यहाँ पर जीरो आएगा तभी तो कहेंगे कि ये एक पूरी यानी कि पूर्ण वर्ग संख्या है, यहाँ जीरो नहीं है कुछ और है, एक सौ अट्ठानवे है, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये पूर्ण वर्ग संख्या है? नहीं ना कह सकते हैं। अब देखिए तो इतना जो है ये शेषफल बच गया, यानी कि अब देखना अगर इतना ना होता, अगर इतना ना होता तो ये संख्या पूर्ण वर्ग हो जाती, होती कि ना होती। अब ये एक्स्ट्रा बच गया, क्या है, एक्स्ट्रा बच गया यहाँ पर शेष, और ये जो एक्स्ट्रा है अगर इस एक्स्ट्रा को हम हटा दें, यानी कि इस संख्या में ये एक्स्ट्रा ना होता तो ये संख्या पूर्ण वर्ग होती, सीधी सी बात है। तो क्या करें भैया, ये जो एक्स्ट्रा है इसको इस संख्या में से हटा दो तो क्या हो जाएगा, पूर्ण वर्ग संख्या ना निकल आएगी। अब देखिए घटा देते हैं यहाँ पर, तो देखिए हमारी मूल संख्या क्या थी, चार बार नौ, चार बार नौ, और एक्स्ट्रा कितना है इसमें एक सौ अट्ठानवे, तो एक सौ अट्ठानवे हटा घटा देंगे इसमें से, ठीक है। नौ में से आठ जाएगा एक, नौ में से नौ जाएगा जीरो, नौ में से एक जाएगा आठ और नौ, क्या आ गया भैया, नौ आठ जीरो एक। तो अब ये बताओ जो ये नौ आठ जीरो एक है ये किसका वर्ग है, ये निन्यानवे का वर्ग है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या चलता है, यहाँ पर हमारा आंसर आता है ना, और यहाँ पर क्या आता है, आंसर आता है। और ये आंसर आने में दुविधा कौन ला रहा था, ये ना ला रहा था, ये जो एक सौ अट्ठानवे था। तो अब इस दुविधा को हमने हटा दिया, ये ससुरा एक्स्ट्रा था, इसको हमने हटा दिया, तो बचेगा क्या, उतना ही तो बचेगा जितना निन्यानवे का वर्ग होगा, क्योंकि यहाँ निन्यानवे आ रहा था और यहाँ ये चीज़ एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा बच रही थी। अब इसमें से हमने एक सौ अट्ठा ये एक सौ अट्ठानवे हटा दिया, तो ये जो ऊपर है, ये जो ऊपर है यही आंसर हो जाएगा। तो ये क्या होगा, ये जो आठ नौ आठ जीरो एक जो ये संख्या है ये निन्यानवे का वर्ग होती है, और चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो कि पूर्ण वर्ग है वो यही है। चलिए आपको समझ में आया कि नहीं। अब देखिए हमने क्या किया, ये सबसे बड़ी कैसे है, क्योंकि सबसे बड़ी जो चार अंकों की संख्या थी वो ये थी, इससे ज़्यादा संख्या हो ही नहीं सकती है चार अंकों की सबसे बड़ी, ठीक है। अब इससे बड़ी कोई संख्या हो नहीं सकती, तो हमने क्या किया कि सबसे बड़ी संख्या मान ली और उसके बाद उसका वर्गमूल निकाल लिया। अब हमने देखा कि इस वर्गमूल में इतनी चीज़ एक्स्ट्रा है तो एक्स्ट्रा को हटा दो, तो क्या आई, चार अंकों की संख्या आई और सबसे बड़ी आई। क्यों? क्योंकि यहाँ वर्गमूल निकालने में ये दुविधा कर रहा था, ये हटा दिया, चार अंक की संख्या और सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या है, तो क्या हो जाएगी, नौ हज़ार आठ सौ एक जो है वो चार अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या है, और यही क्या हो जाएगा, आपका आंसर हो जाएगा।
तो आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि इस तरह का अगर सवाल होगा इसको कैसे करेंगे। आप जब इसको करेंगे ना तो दो से तीन मिनट लगेगा, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा। समझाने में ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन जब जब आप खुद से ऐसे ही चार अंकों की, पाँच अंकों की, दस अंकों की, ग्यारह अंकों की ऐसे ही लेके आप सॉल्व करेंगे ना तो इतना आपका मतलब इतनी आपको इसमें स्पीड आ जाएगी, एक एक मिनट में आप ये सारे सवाल हल कर लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। और हाँ, एक बात, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, समझ में आ गई है, तो बिना लाइक किए मत जाना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको ऐसी वीडियोज़ रेगुलर मिलती हैं। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।